SEPARATION से पहले भी क्या फीलिंग्स होती हैं? किसी तरह की फीलिंग्स आती है कि ओ मेरा separation होने वाला है, किसी तरह का डर, घबराहट, और या फिर कोई ड्रीम आता है क्या? ये सवाल पूछा है जूही जी ने, तो इनका सवाल ले लेते हैं। और हो सकता है कि आपको भी हो, जैसे REUNION से पहले ड्रीम और ये सब आता है, इंट्यूशन होती है, आप बहुत ही हैप्पी फील करते हैं, आप कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, आप फाइनेंशियली भी स्ट्रांग होने लग जाते हैं। लेकिन क्या separation होने से पहले भी कुछ इस तरह की फीलिंग्स आती हैं? तो आज की वीडियो आपके लिए है। इट्स नॉर्मल कि आप सैड, एंग्री, एग्जॉस्टेड और फ्रस्ट्रेटेड और कंफ्यूज्ड रहते हैं। ये नॉर्मल है twin flame journey में, क्योंकि आप इस मैट्रिक्स लाइफ से बाहर निकलकर कुछ नया स्पिरिचुअली हाई हो रहे हैं ना, तो इसमें तालमेल बिठाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इसलिए ये एंगर और इस तरह के नेगेटिव इश्यूज़ आपके सामने आने लगते हैं, क्योंकि थ्री डी लाइफ अलग है, फाइव डी लाइफ अलग है। थ्री डी लाइफ है मैट्रिक्स लाइफ, फाइव डी लाइफ है आपकी स्पिरिचुअल लाइफ। और यही है फाइव डी में अगर आप रह रहे हैं, यानी कि स्पिरिचुअल ट्विन है, और अगर आप थ्री डी में ज़्यादा ही बिलीव करते हैं और स्पिरिचुअल लाइफ को कुछ नहीं मानते, तो आप थ्री डी में हैं और मैट्रिक्स लाइफ के ट्विन हैं, ठीक है। तो इन फीलिंग्स को भी आप पूरी तरह से एक्सेप्ट कर सकते हैं। ये जो आपकी नेगेटिव फीलिंग्स हैं, पहले उन्हें अच्छी तरह से एक्सेप्ट करें कि हाँ ये मेरे अंदर एक्सेप्टेंस आ रही है। सिर्फ ब्लेम ना करें कि गुस्सा मुझे उसकी वजह से आया और कंफ्यूज मैं उसकी वजह से हूँ, इसकी वजह से ये हो गया, उसकी वजह से ये हो गया। ब्लेम ना करें। डिपेंड करता है कि आप कितने मेच्योर हैं। वैसे भी ऐसे समझें कि नथिंग इज़ परमानेंट, ना कंचित शाश्वतम, कुछ भी परमानेंट नहीं है, ना ही आपका एंगर वगैरह कुछ भी परमानेंट नहीं रहता है। पैसा भी हमेशा एक ही सा नहीं रहता है, इमोशंस भी आपके हमेशा एक ही से नहीं रहते हैं, बॉडी भी आपकी हमेशा एक ही सी नहीं रहती है, तो विचार भी आपके एक ही से नहीं रहते हैं और सर्कमस्टेंसेस भी आपके हमेशा एक ही से नहीं रहते हैं। तो इसका मतलब कुछ भी परमानेंट तो नहीं है, लेकिन फिर भी हम हर चीज़ को स्थायी रूप में पाना चाहते हैं, स्थायी रूप में करना चाहते हैं। इसी जद्दोजहद से हमें तकलीफ़ ज़्यादा होती है, चाहे हम मैट्रिक्स लाइफ में जी रहे हों, चाहे स्पिरिचुअल लाइफ में। स्पिरिचुअली भी हम कहते हैं कि हमारा जो हायर कॉन्शियसनेस है ना, वो परमानेंटली हायर ही रहे, बस अब नीचे बिल्कुल ही ना आए। ऐसा नहीं होता है, थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन होती है, लेकिन ऐसा नहीं होता है कि स्पिरिचुअली आप हाई हो गए तो इससे दे नीचे गिरे, ऐसा नहीं होता है। बट कहीं कहीं पर एक्सेप्शन, एक्सेप्शन तो सब जगह है, अपवाद सब जगह है। कहीं कहीं इतना ज़्यादा हो जाता है कि फिर वो स्पिरिचुअली हाई पर्सन जेल में बैठे होते हैं। समझ गए ना मेरी बात? <laughs> तो इस तरह की एक्सेप्शन हर जगह है, इस चीज़ को मान के चलें। तो कुछ भी परमानेंट नहीं है, कुछ भी रूल्स रेगुलेशन नहीं है यूनिवर्स में, कुछ भी सही गलत नहीं है। बट इस चीज़ को इसी तरीके से समझें, क्योंकि अगर आप ओपन माइंडेड हैं, मेच्योर हैं, तो आप ये सारी बातें मेरी समझ पा रहे होंगे। सो ये फीलिंग्स भी आपकी चली जाएंगी।
जो आपकी ये नेगेटिव फीलिंग्स है। separation से जस्ट पहले आपका जो आर्गूमेंट हो सकता है, अगर आप कहेंगे कि नहीं हम तो काफ़ी मेच्योर हैं, कम बोलते हैं, आर्गूमेंट तो हुआ ही नहीं, तो हो सकता है किसी ना किसी तरह का ईगो क्लैश हुआ हो। बात ना करके भी ईगो क्लैश हो जाते हैं, जो कि नो कॉन्टेक्ट से होते हैं और लॉन्ग टाइम separation में आप आ जाते हैं। और separation होने से कुछ दिन पहले बहुत बहुत ज़्यादा घबराहट होने लगती है, हार्ट बीट बहुत बढ़ जाती है, रोना आता है, घबराहट होती है, पल्पिटेशन होती है और ये लगता है कि दुनिया ही ख़त्म होने वाली हो। आप किसी से हेल्प लेने की भी सोचने लगेंगे, बट कहीं कोई कुछ नहीं समझेगा, ये सोचकर आप रुक जाते हैं, ना हेल्प ले पाते हैं ना कुछ कर पाते हैं और मन ही मन छटपटाहट चलती रहती है। बाहर से देखने में ये लगेगा कि हाँ चलो it's okay, कुछ आज तबीयत ठीक नहीं दिख रही है इनकी, या बुखार है या कुछ ऐसी परेशानी है, बाकी सब नॉर्मल दिखता है, क्योंकि आप किसी को बता नहीं पाते हैं। आप स्पिरिचुअली हाई हैं तो आप किसी को बता नहीं पाते हैं, क्योंकि आपको पता लगता है कि किसी कौन है वो मैट्रिक्स लाइफ का पर्सन है या लेडी है, ठीक है ना, वो सिर्फ मैट्रिक्स लाइफ को ही देखेगी, मतलब नॉर्मल लाइफ को ही देखेगी और उसी हिसाब से आंसर देगी। तो मुझे तो ये चीज़ समझनी नहीं है और मैं तो इससे ऊपर हूँ, तो मैं कैसे किसी से किसी तरह की हेल्प ले सकता हूँ या ले सकती हूँ। तो ये सोचकर आप रुक जाते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर आपकी सिंकनेस बढ़ जाती है, आप अंदर ही अंदर डूबते चले जाते हैं, क्या हो रहा है मेरे साथ, लॉस्ट ऑफ फीलिंग आपको आने लगती है कि कुछ तो है जो मैं खोने जा रहा हूँ या जा रही हूँ। ये separation लगता है हम हमेशा के लिए दूर होने वाले हैं और ऐसा नहीं होना चाहिए, आप उस टाइम को रोकना चाहेंगे और बहुत घबराहट होगी। और ये सब इसलिए होता है क्योंकि फिज़िकल एंड स्पिरिचुअल इमेच्योरिटी होती है। फिज़िकल एंड स्पिरिचुअल इमेच्योरिटी के कारण ये जो लो एनर्जी है और ये जो लो इमोशंस हैं ये आपके अंदर हावी होने लग जाते हैं, जिसकी वजह से आप घबरा जाते हैं। एक्चुअली जितना बड़ा ईगो सेल्फ होगा उतना ही खुद से हारमोनी आपकी नहीं होगी। तो strong ego and weak ego हम सबके अंदर होता है, किसी के अंदर ज़्यादा तो कम, तो वही बात है, strong ego and weak ego हम सबके अंदर होता है और इसी वजह से सेल्फ लव एंड रिस्पेक्ट हम खो देते हैं और नीडीनेस एंड को डिपेंडेंसी में आ जाते हैं कि इसके बिना तो काम चलेगा नहीं। बल्कि separation के दौरान ही तो आप इस तरह के ड्रीम्स और ड्रीम में भी आपको दिखने को मिल सकता है कि आप दोनों को कोई अलग कर रहा है या आ, बिल्कुल ही अलग हो गए हैं या मौत देखते हैं या समथिंग कुछ इस तरह का डेथ वगैरह देखते हैं, आ, तो ऐसे में लगता है कि हाँ कुछ separation होने वाला है। और समथिंग devil energy भी आपको दिखाई देती है किसी भी तरीके से। अब सारा डिस्क्राइब करूँगी तो टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इसीलिए अपनी फीलिंग्स को आप separation से पहले आपको दिखाई देने लग जाएगा और बहुत ही फ्लक्चुएट करने वाली सिचुएशन हो जाती है और पूरी दुनिया में मैं ही अकेली हूँ या अकेला हूँ, इस तरह की फीलिंग्स आने लगती हैं। और धीरे धीरे लेकिन आपको separation पीरियड के दौरान ही इनर वर्क करना होता है और आप अपने आप से जुड़ पाते हैं, सेल्फ लव कर पाते हैं, आगे लाइफ क्या किस तरह से चलानी है उस चीज़ को समझ पाते हैं और three D and five D में बैलेंस बना पाते हैं। तो यही चीज़ है आपका SEPARATION से पहले फीलिंग्स और ड्रीम्स आना, ये ये होता ही है, बस सीधी सी बात है। जैसे इसको होने दीजिए और ज़्यादा इमोशनल ना रहें। Thank you so much, ध्यान रखें अपना। God bless you.